Hey friends, welcome to Desi-Flavour. मैं हूं आपकी होस्ट मुनमुन और आज हम बनाने जा रहे हैं एक Bengali fish curry recipe. Katla fish curry हम बहुत ही इजी तरीके से और फटाफट बनाएंगे और आप इसका लुक और कलर देखिए और ये खाने में बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी के हम फटाफट बनाना स्टार्ट करते हैं katla fish curry की रेसिपी। katla fish curry बनाने के लिए यहाँ पे मैंने कातला फ़िश ली है, जिनको अच्छे से वॉश करके नमक और हल्दी लगाकर मैरिनेट करके रखा कुछ देर के लिए। कम से कम आप 10 से 15 मिनट के लिए मैरिनेट कीजिएगा। उसके बाद ऑयल गरम करके उस पर हम फ़िश को जो है फ्राई करने के लिए रखेंगे। और मैंने यहाँ पे कुछ फ़िश के पीसेस जो है वो फ्राई करने के लिए रख दिए। थोड़ी देर बाद हम इसको पलट कर ऐसे चेंज कर लेंगे और दोनों साइड से अच्छे से फ्राई करेंगे। फ़िश को फ्राई करते टाइम थोड़ा सा केयरफुल रहने की ज़रूरत है, क्योंकि ऑयल के छींटे तड़कते हैं फ़िश फ्राई करते हुए, तो थोड़ा केयरफुल होके फ़िश को फ्राई कीजिएगा। और यहाँ पे मैंने सारे फ़िश को जो है पलट दिए दूसरे साइड से फ्राई करने के लिए। अगर आपके पास टाइम थोड़ा है तो आप फ़िश को मैरिनेट करके थोड़ा ज़्यादा टाइम के लिए भी रख सकते हैं, उससे जो है जो मैरिनेशन है अंदर फ़िश तक अच्छे से हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने पलट पलट कर दोनों साइड से फ़िश को अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब और ज़्यादा हम फ्राई नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा फ्राई करने से फ़िश अंदर से हार्ड हो जाता है। तो अब मैं फ़िश को निकाल कर एक प्लेट में रख लूँगी। ये देखिए अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अगर आप फ़िश खाना पसंद करते हैं बट आपको कांटों से डर लगता है तो आप कातला फ़िश ट्राई कर सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा कांटे नहीं होते हैं और आप इजीली इसको खा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने सारे फ़िश को फ्राई कर लिए है। आगे का प्रोसेस करते हैं, जिसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़े से टमाटर को कट करके मिक्सर जार में डाला है और यहाँ पे मैंने थोड़े से रेड चिली को पानी में भिगो कर रखा था और इसको भी हम साथ में डाल देंगे टमाटर के और इनका एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे। इससे ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आएगा। चलिए आगे का स्टेप करते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई गरम कर ली है और उसमें मैंने दो से तीन चम्मच ऑयल के डाले, डाल रही हूँ थोड़ा सा कलौंजी और यहाँ पे मैं चॉप किए हुए अनियंस डाल दूँगी। अनियन की क्वांटिटी आप फ़िश के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा, अगर ज़्यादा फ़िश है तो ज़्यादा अनियन यूज़ कीजिएगा। मैंने यहाँ पे तीन बड़े साइज़ के अनियंस को चॉप करके यूज़ किए और इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। अनियंस फ्राई होने में थोड़ा टाइम लगता है तो हम इसको हाई फ्लेम पर कुछ देर के लिए इस तरह से कुक करेंगे ताकि जल्दी से ये कुक हो जाए और हम इसको चलाते रहेंगे। देखिए इसका कलर जो है वो चेंज हो रहा है, ट्रांसपेरेंट हो गया है, बट हमें इसको थोड़ी देर और कुक करना है। थोड़ा गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको कुक करेंगे। अच्छे से फ्राई होने के बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। तो देखिए यहाँ पे कलर जो है अब थोड़ा गोल्डन ब्राउन टाइप का होना स्टार्ट हो चुका है। इस टाइम पे हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पर मैं एक स्पून भरकर अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ।
और अदरक और लहसुन को हमें अच्छे से फ्राई करना है ताकि इसमें से कच्चा स्मेल जो है वो निकल जाए। गैस का फ्लेम हाई है और इसको भी अच्छे से हम मिक्स करते हुए कुक कर लेंगे। इस तरह से फ़िश करी बनाना बहुत ही इजी है और एकदम फटाफट बनकर रेडी हो जाता है। अदरक लहसुन को एक दो मिनट फ्राई करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और इसके बाद ऐड करूँगी धनिया पाउडर। साथ में ऐड करेंगे गरम मसाला, यहीं पर ऐड कर देंगे और इनको हम मिक्स करते हुए एक दो मिनट के लिए कुक कर लेंगे। देखिए, और इस टाइम पे मैंने गैस का फ्लेम जो है वो मीडियम कर दिया है ताकि मसाले जो है वो जल ना जाए। और इसको अच्छे से कुक करने के बाद इसमें मैं ऐड कर दूँगी टमाटर और मिर्च का पेस्ट।
मैंने यहाँ पे टमाटर के साथ मिर्च का पेस्ट बना लिया है कलर के लिए, बट आप चाहे तो इसको अवॉइड करके कश्मीरी रेड चिली भी यूज़ कर सकते हैं, उससे बहुत अच्छा कलर आता है।
ऐड करेंगे सॉल्ट। सॉल्ट को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली रखिएगा। आप चाहे तो सॉल्ट को बाद में ग्रेवी के साथ भी एडजस्ट कर सकते हैं। मसाले को अच्छे से मिक्स करके हम कवर करके कुछ देर के लिए कुक करेंगे।
कवर करके कुक करेंगे तो टमाटर जल्दी कुक होगा और उसमें बॉयल आएगा। कुछ टाइम बाद ये देखिए इसमें ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट हो चुका है और इसमें बॉयल आ चुकी है। तो अब हम इसको मिक्स करेंगे और इसे और अच्छे से कुक करना है जब तक कि इसमें से ऑयल बहुत अच्छे से सेपरेट ना हो जाए और ऊपर फ्लो ना करे। तो इस तरह से हम चलाते रहेंगे और ये आप देख सकते हैं इसमें से ऑयल सेपरेट होना स्टार्ट हो चुका है। अब कोई भी सब्ज़ी हो, चाहे वेज या नॉन वेज, तो इसका मेन पार्ट यही होता है, मसाले को अच्छे से कुक करना होता है। मसाले को हम जितने अच्छे से कुक करेंगे सब्ज़ी का टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। तो हमें बहुत अच्छे से मसाले को कुक कर लेना है ताकि कुछ भी कच्चा वाला फ्लेवर ना आए। मसाला एकदम तैयार है। तो अब हम यहाँ पे पानी डालेंगे और मैं यहाँ पे गर्म पानी का यूज़ कर रही हूँ। और पानी को आप अपने कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंगली कम या ज़्यादा रख सकते हैं, जितनी ग्रेवी आपको चाहिए उसके अकॉर्डिंगली कम या ज़्यादा पानी आप एडजस्ट कीजिए। मुझे थोड़ा ज़्यादा ग्रेवी वाला बनाना है इसलिए थोड़ा ज़्यादा पानी का यूज़ किया है, आप चाहे तो थोड़ा कम पानी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम इसको कवर करके बॉयल आने तक वेट करेंगे और इसमें अब अच्छे से बॉयल आ चुका है। ये देखिए, तीन चार मिनट के लिए हमने ग्रेवी को अच्छे से बॉयल कर लिया है और ग्रेवी अब बिल्कुल तैयार है। तो इस टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे फ्राई किए हुए फ़िश और फ़िश को हम एक एक करके डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे क्योंकि इसमें से गर्म जो छींटे हैं वो लग सकते हैं। तो थोड़ा ध्यान से फ़िश को डालिएगा। फ़िश करी को आप प्लेन राइस के साथ एंजॉय कर सकते हैं और बंगालीज़ का तो फेवरेट होता ही है फ़िश करी और राइस। ग्रेवी में एक एक करके सभी फ़िश को डाल दिए और ये simple and easy fish curry खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत फटाफट बनकर रेडी होता है। और इसमें आपने देखा बहुत ही कम मसाले और ऑयल का यूज़ किए हमने। बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज़ नहीं करते हम because it is not good for health. तो कोशिश यही रहती है कि कम मसाले और कम ऑयल में फटाफट खाना बनाया जाए। तो यहाँ पे मैंने सभी फ़िश को डालकर अच्छे से मिक्स कर दी है। अब हम इसको कवर करके कुछ टाइम के लिए फाइनल वाला कुक करेंगे। तो यहाँ पे मैं अब कवर कर देती हूँ और इसको हम बॉयल आने तक वेट करेंगे। और थोड़ी देर कवर करके कुक करने के बाद इसमें हम देख सकते हैं कि अच्छे से बॉयल आ चुका है। तो हमने कवर को निकाल के रख दिया है और अब इसको हम थोड़ी देर ऐसे ही कुक करेंगे ताकि ग्रेवी की कंसिस्टेंसी हमको समझ में आए। आप ग्रेवी को अपने कंसिस्टेंसी के अकॉर्डिंगली रखिएगा। और ये देखिए, ये जो फ़िश करी है वो बनकर रेडी हो चुका है। इसका कलर आप देख सकते हैं कितना अच्छा आया हुआ है। गैस का फ्लेम करेंगे ऑफ और इसमें ऐड करेंगे हम कुछ फ्रेश धनिया पत्ता। अगर आपके पास अवेलेबल है और आपको पसंद है तो ज़रूर यूज़ कीजिएगा, otherwise you can skip it. और फ़िश करी जो है वो बनकर रेडी हो चुका है। ये है फाइनल फ़िश करी का लुक और आप देख सकते हैं इसे देखने में कितना टेस्टी लग रहा है। और फ्रेंड्स, ये फ़िश करी को आप राइस के साथ एंजॉय कर सकते हैं गरम गरम। आई होप आपको ये सिंपल, इजी और कम मसालों वाला फ़िश करी की रेसिपी पसंद आई होगी। बात ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह से इजी और सिंपल फ़िश करी बनाकर। और फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को एक छोटा सा लाइक कीजिएगा। चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए सभी का थैंक यू सो मच.